हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम, कैसे हैं आप सब? ये देखिए, आज मैं आपको एक जैकेट का डिज़ाइन दिखाऊंगी, जैकेट बना रही हूँ। और ये मैंने बॉर्डर से लेके और ये डिज़ाइन ये बता दिया था चैनल में, वीडियो आप देख सकते हैं मेरे चैनल में जाके, ये फंदे कैसे डाले थे, फिर ये बॉर्डर का बनाने का तरीका और ये जो डिज़ाइन, ये सारा मैंने बता बताया हुआ है, वीडियो डाली हुई है चैनल में। और अब आज मैं आपको ये बताऊंगी कि जैकेट में हम फ्रंट पार्ट में कैसे कितने फंदे घटाते हैं मुड्ढे में, और बैक पार्ट में कितने घटाते हैं, और फिर कंधे में कितने रखे हैं फंदे मैंने, और बैक साइड में इसका देखिए गला कितनी इसकी गले की घटाई करी है, क्योंकि बैक साइड में गले की घटाई करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, नहीं तो गला जो है पीछे अड़ता रहता है और वो फिर दिक्कत करता है। तो ये इस तरीके से हम फंदे थोड़े से कम से कम छः या आठ सिलाई में फंदे इस तरह से घटा के और फिर पट्टी बनाएंगे तो ये बिल्कुल सही बन जाएगी। ये देखिए, अभी आगे की पट्टी मैंने बना ली है और बैक साइड की पट्टी है तो साथ साथ बना के जोड़ेंगे, या फिर हम अलग से बना के भी यहाँ से यहाँ तक उसको सिलाई से फिर सुई से भी जोड़ सकते हैं। लेकिन घटाई हम ज़रूर कर लें, क्योंकि घटाई करने से ये रहता है कि पट्टी की जो शेप है जब हम पहनते हैं वो बड़ी सही आती है। और अभी एक कमेंट आया था, किसी ने कमेंट किया था कि आप कंधे में कितने फंदे रखते हैं जैकेट में। तो ये देखिए, जैकेट में मैं ज़्यादातर 22 से 25 फंदे तक रखती हूँ। इसमें मैंने 24 फंदे रखे हैं। वो कई बार हमें डिज़ाइन पे डिपेंड करता है कि कई बार हमने ये जो डिज़ाइन सेट करा हुआ है इस तरीके से, तो यहाँ से यहाँ तक इसमें 24 फंदे हैं, 22, 23, 24 जितने भी रख लें, इससे ज़्यादा ना रखें। अगर हम ज़्यादा फंदे रखते हैं तो फिर अभी यहाँ पर मुड ये जो बनेगा मुड्ढा भी, और फिर चौड़ा हो जाता है यहाँ पर, तो उससे फिर लटकता रहता है नीचे, अगर कंधे से गिरता है तो वो उतना अच्छा नहीं लगता। अब ये देखिए, इसमें चौबीस फंदे रखे हैं और ये पट्टी के फंदे हैं, एक दो तीन चार पाँच दस और एक ये ग्यारहवा, ग्यारह फंदे इसमें पट्टी के हैं। और इस अब ये देखिए, इसमें घटाई मैंने कैसे की है। फ्रंट वाला जो पार्ट है इसमें पाँच चार तीन दो एक की घटाई करते हुए फिर मैंने कुछ फंदे और घटाए हैं, क्योंकि अगर मान लो ज़्यादा फंदे यहाँ रह जाते हैं तो फिर ये अच्छा नहीं लगता। चार चार पाँच चार तीन दो एक की घटाई करते हुए फिर यहाँ एक एक फंदे मैंने कई जगह घटाए हैं। ऊपर मैंने इसमें चौबीस फंदे रखे हैं और गले में भी इसी तरीके से यहाँ से देखिए हमने घटाना शुरू किया था और हर सिलाई पे एक एक फंदा घटाते हुए यहाँ तक इसकी घटाई हो गई थी पूरी। फिर ऊपर तक इसमें मैंने बिल्कुल प्लेन बनाया है। अब इससे बिल्कुल शेप बहुत अच्छी आती है जब हम पहनते हैं इसको दोनों तरफ से। ये देखिए अभी तैयार होगी, मैं तब भी दिखाऊंगी इसके अभी मुड्ढे बनाने रहते हैं और इसकी पट्टी बनानी रहती है। तो कई कमेंट थे कंधे पे कितने फंदे रखते हैं, तो फिर मैंने सोचा आज पहले मैं यही बता देती हूँ, क्योंकि काफ़ी कमेंट थे कंधे के और मुड्ढे में कितने फंदे उठाने हैं, वो अगली वीडियो में मैं शेयर करूँगी कैसे इसमें फंदे उठा के ये बनाऊँगी। और ये देखिए, आगे वाले पार्ट में तो मैंने आपको बता दिया कि पाँच चार तीन दो एक की कटिंग करते हुए अगर आपको लगता है कि एक एक फंदा और घटा सकते हैं। और बैक साइड की जो घटाई है वो है चार तीन दो एक की। तो इससे हमारी जो घटाई है ये बहुत ही अच्छे से हो जाती है इस तरीके से। जैसे थोड़ा सा ये आगे वाली जो घटाई है ये थोड़ी सी गहरी हो जाती है तो उससे फिटिंग बनने के बाद बहुत सुंदर लगती है इस तरीके से। ऐसे इतना गैप फ्रंट वाले पार्ट में होना चाहिए, ये अंदर को होना चाहिए। अगर इसमें पांच फंदे ज़्यादा घटे होंगे तो ये इस तरह की शेप से घटाई होगी और जब हमारी इसकी मुड्ढे की हम फिटिंग बनाएंगे तो बहुत सुंदर बन जाएगी। और कैसा लगा ये आपको डिज़ाइन और मेरा बताने का तरीका, क्योंकि कई कमेंट होते हैं कि इस तरीके से आप हमें बता दीजिए इस तरीके से, तो फिर बनाने के बाद बताना सही रहता है और उसमें समझ भी हम जाते हैं। और कई बार बनाते हैं एक तो वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती है और कई बार समझ भी नहीं आता। कुछ चीज़ें इस तरह की होती हैं कि हमें वो बनाने के बाद ही अगर बताते हैं तो बहुत सही समझ में आती हैं। तो इसीलिए आज मैंने ये बता बनाने के बाद ही शेयर की है वीडियो कि कंधे में हम यहाँ कितने फंदे रखते हैं, यहाँ कैसे घटाते हैं। और एक बात और बताऊंगी, ये देखिए जैसे ये हम ये डिज़ाइन बता बनाते हैं ना, ये जो फली आप देख रहे हैं कितनी क्लियर आ रही है। तो अगर ये फली हम नीचे से फंदा उठा के बनाते हैं इस तरीके से, ये देखिए अगर हम ये फली जो है ना, जैसे मान लो ये फंदा है तो इसको हम फली को अगर फंदा यहाँ से नीचे से उठा के बनाएंगे तो बहुत सही बनेगी। और अगर हम इसको ऐसे ही उतार के बनाते हैं तो इसमें थोड़ा सा खिंचाव पड़ जाता है। ये देखिए जैसे बैक साइड में फंदा उतार के बनाया हुआ है, इसमें हमने नीचे से नहीं उठाया तो इसमें इतनी क्लियर भी नहीं है और हल्का सा खिंचाव है। पहनने के बाद ये सेट तो हो जाएगा लेकिन इतना अच्छा नहीं लगेगा जितना ये इस तरह की फली लगती है। हम स्वेटर में जब डिज़ाइन डालते हैं तो बहुत जगह ये वाला डिज़ाइन एक सीधे फंदे का हम करते हैं, और अगर हम ये डिज़ाइन इस तरीके से नीचे से एक फंदा उठा के बनाते हैं तो ये क्लियर नज़र आती है और इसमें कहीं भी थोड़ी सुकड़न नहीं होती। जैसे अभी इसमें देखिए आप बैक साइड में इसमें हल्का सा ये वाला लूज है और यहाँ से टाइट है, और ये वाला जो है ये इस तरीके से। तो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि देख के और बताने से ही समझ में आती हैं। और तो आज की मेरी यही वीडियो थी। कई कमेंट थे इस तरह के, कई मेरी सब्सक्राइबर हैं वो मेरे को बोल रही थी कि आप इस तरीके से आप बताएँ। तो आज मैंने इसीलिए ये वीडियो डाली है। कैसी लगी आपको आप मुझे कमेंट में लिखकर ज़रूर बताना। और अगली वीडियो होगी जो यहाँ कितने मुड्ढे में फंदे उठाऊंगी मैं।